Hello students, this is Rachna Dixit and welcome to R S group of schools. आज हम रहीम जी के दोहे पार्ट टू का अध्ययन करेंगे। हम जानते हैं कि रहीम एक मुसलमान थे और वो एक मुसलमान होते हुए भी श्री कृष्ण के परम भक्त थे, इसलिए उन्होंने अपने आप को रहीमन कहकर संबोधित किया। आइए शुरू करते हैं। प्रीतम छवि नैनन बसी, पर छवि कहाँ समाए। भरी सराय रहीम लखी, पथिक आप फिर जाए। रहीम जी कहते हैं कि मेरे नेत्रों में परमात्मा रूपी प्रियतम का सौंदर्य समाया हुआ है। प्रीतम छवि नैनन बसी, कहते हैं कि जो परमात्मा रूपी प्रियतम है वो मेरे अंदर समाया हुआ, मेरे नेत्रों में समाया हुआ है। पर छवि कहाँ समाए, फिर फिर छवि मतलब दूसरे की छवि, दूसरे का सौंदर्य, दूसरे का रूप कहाँ से मेरे नेत्रों में समा जाए। कहते हैं कि परमात्मा रूपी प्रियतम का सौंदर्य मेरे नेत्रों में ऐसे समाया हुआ है जिसमें किसी दूसरे के सौंदर्य के लिए कोई स्थान नहीं है। भरी सराय रहीम लखी, यदि कोई सराय यात्रियों से भरी रहे, पथिक आप फिर जाए, तो पथिक उसमें स्थान न पाकर स्वयं लौटकर दूसरी जगह चला जाता है। रहीमन धागा प्रेम का मत तोरे चटकाए, टूटे से फिर ना जुरे, जुरे गांठ पर जाए। इस दोहे में कवि ने कहा है कि प्रेम के संबंधों को कभी भी समाप्त नहीं करना चाहिए। रहीमन धागा प्रेम का, रहीम जी कहते हैं कि प्रेम रूपी धागे को चटका कर मत तोड़ो, मत तोड़ो, चटका चटका कर मत तोड़ो, टूटे से फिर ना जुरे, जुरे गांठ पर जाए। कहते हैं कि जिस प्रकार धागा एक बार टूट जाता है तो अगर उसको जोड़ा भी जाता है तो उसमें गांठ पड़ जाती है, उसी प्रकार प्रेम संबंध यदि एक बार टूट जाता है तो उसका जुड़ना कठिन है। इसको अगर हम प्रेम संबंध रूपी अगर इसको अगर हम तोड़ने की कोशिश करेंगे और ये टूट जाता है तो अगर हम इसको जोड़ने की कोशिश करेंगे तो उसमें दरार ज़रूर पड़ जाएगी, मतलब पहले जैसी बात नहीं रहती है, क्योंकि संबंध सामान्य होने पर भी व्यक्ति को पुरानी चीज़ें याद आती है कि एक समय था जब इस मित्र ने मेरे साथ ऐसा किया था। इसलिए रहीम जी कहते हैं कि प्रेम संबंध को कभी भी तोड़ना नहीं चाहिए। अगला है कदली सीप भुजंग मुख। कदली किसको कहते हैं? केले का वृक्ष। कदली केले का वृक्ष। और भुजंग क्या होता है? सर्प।
स्वाति एक गुण तीन, स्वाति मतलब स्वाति जो नक्षत्र की वर्षा होती है उसको कहते हैं। तो कहते रहीम जी क्या कह रहे हैं कि स्वाति नक्षत्र में बरसने वाली जल की बूंद तो एक ही होती है ना, किंतु संगति के अनुसार उनके स्वरूप और गुण जो है वो बदल जाते हैं। कदली सीप भुजंग मुख, स्वाति एक गुण तीन। स्वाति मतलब वो वर्षा की जो बूंद होती है, स्वाति की वर्षा की बूंद वो एक ही है, और जब ये कदली सीप और भुजंग पर पड़ती है तो इसका जो गुण है, इसका जो लक्षण है, इसके जो फायदे हैं वो अलग-अलग हो जाते हैं। जैसे मतलब कहने का है कि जैसे जिस संगति के अनुसार उनके स्वरूप, जिस संगति पर वो पड़ती है उस अनुसार उसके स्वरूप और उसके गुण पूरी तरह से बदल जाते हैं। जैसे वो बूंद अगर केले पर गिरती है, केले पर गिरती है तो क्या बनता है, कपूर बन जाता है। अगर वही सीप पर गिरती है तो मोती बन जाती है, और अगर वही भुजंग के मुख यानी सांप के मुख पे चली जाती है तो विष बन जाती है। जैसी संगति बैठिए तैसोई फल दीन। तो कहते हैं कि स्वाभाविक प्रक्रिया है कि जैसी संगति मनुष्य करता है उसे वैसा ही परिणाम या फल मिलता है। अगला है, तरुवर फल नहीं खात है सरवर पियई न पान। तरवर क्या मतलब होता है? तरुवर फल मतलब वृक्ष, और सरवर क्या होता है? तालाब। तरुवर फल नहीं खात है सरवर पियई न पान, कही रहीम पर काज हित संपत्ति संचय सुजान। तरुवर फल नहीं खाता है, वृक्ष कभी भी अपने स्वयं फल नहीं खाता है। सरवर पिए ही न पान, और तालाब भी अपने पानी को स्वयं नहीं पीता है। कही रहीम पर काज हित, जैसे फल और जल का उपयोग तो दूसरे लोग ही करते हैं, वो स्वयं नहीं करता है। इसी प्रकार कही रहीम पर काज हित, इसी प्रकार सज्जनों की संपत्ति परोपकार के लिए जाती है, उनका, उनकी जो संपत्ति होती है वो दूसरों के हित के लिए जाती है। संपत्ति संचय सुजान, और वे अपनी संपत्ति को, अपने धन को दूसरे के हित में लगा देते हैं, उसको संजो कर नहीं रखते हैं। अगला है रहीमन देखी बड़ेन को, रहीमन देखी बड़ेन को लघु न दीजे डारी, जहाँ काम आवे सुई कहा करे तरवारी। रहीम जी कहते हैं, क्या कह रहे हैं कि समय अनुसार प्रत्येक वस्तु का अपना अपना महत्व होता है, चाहे वो वस्तु छोटी हो और चाहे वो बड़ी हो। रहीमन देखी बड़ेन को, रहीम जी कहते हैं कि बड़े लोगों को देखकर, अगर आप बड़े लोगों को देखकर छोटे लोगों को कभी भी भूलना नहीं चाहिए।
आप बड़े लोगों को देखकर छोटे का निरादर नहीं कर सकते, नहीं करना चाहिए, उनका साथ कभी नहीं छोड़ना चाहिए, क्योंकि जहाँ काम आवे सुई, क्योंकि जिस स्थान पर सुई काम आती है वहाँ पर तलवार का कोई काम नहीं होता है। इसलिए छोटी चीज़ें या छोटे लोग भी समय आने पर बड़े काम देते हैं। अगला है, यो रहीम सुख होत है, यो रहीम सुख होत है, बढ़त देख निज गोत, जो बड़ी अखियाँ निरखी आखिन को सुख होत। क्या कह रहे हैं रहीम कि प्रत्येक व्यक्ति को अपने जाति मतलब अपने गोत्र की वृद्धि देखकर बड़ी प्रसन्नता होती है। यो रहीम सुख होत है बढ़त देख निज गोत, गोत का मतलब अपनी गोत्र, अपनी जाति को देखकर रहीम जी कहते हैं कि सब लोगों को अपने गोत्र, अपनी जाति को बढ़ते हुए देखकर बहुत प्रशंसा होती है, आँखों को सुख मिलता है। जो बड़री अखियाँ निरखी, उसी प्रकार प्रत्येक व्यक्ति अपने परिवार को बढ़ता हुआ देखकर, प्रत्येक व्यक्ति अपने परिवार को बढ़ता हुआ देखकर प्रसन्न होता है और उसे अपार सुख का अनुभव होता है। जैसे कि जिस प्रकार अपनी बड़ी बड़ी आँखों को देखकर व्यक्ति की आँखों को सुख मिलता है। जो रहीम सुख होत है बढ़त देख निज गोत, जो बड़ी अखियाँ निरख, जो बड़ी, जिस प्रकार अपनी बड़ी बड़ी आँखों को देखकर व्यक्ति को बड़ा अच्छा लगता है, बड़ा सुख मिलता है, उसी प्रकार प्रत्येक व्यक्ति जो रहीम सुख होत है बढ़त देख निज गोत, उसी प्रकार व्यक्ति अपने परिवार, अपने गोत्र, अपनी जाति को बढ़ता हुआ देखकर बहुत प्रसन्न होता है और सुख का अनुभव करता है। अगला है, रहीमन ओछे नरन ते, तजो बैर अरु प्रीति, काटे चाटे स्वान के दुहु भांति विपरीत। रहीमन ओछे नरन ते, क्या कह रहे हैं रहीम जी यहाँ पर कि तुच्छ प्रकृति के, जो छोटी प्रकृति के व्यक्ति होते हैं, से वैर तथा प्यार दोनों ही अनुचित बता रहे हैं। मतलब ऐसे लोगों से ना तो आपको आपकी दुश्मनी अच्छी होती है और ना ही आपकी मित्रता। तो क्या कह रहे हैं, रहीमन ओछे नरनते, ओछे मतलब संकुचित स्वभाव के व्यक्ति, जिनकी सोच जो है वो सीमित होती है। तो रहीम कहते हैं कि जो व्यक्ति संकुचित स्वभाव वाले होते हैं उन्हें ना शत्रुता रखना अच्छा होता है और ना प्यार करना। तजो बैर, ना उनसे दुश्मनी लेना अच्छा होता है, ना उनसे प्यार करना, प्रीति करना अच्छा होता है। काटे चाटे स्वान के, जैसे कुत्ता चाहे चाटे या काटे, दोनों ही बातें बुरी हैं। काटे चाटे स्वान के, जो कुत्ता होता है वो चाहे काटे या फिर चाटे, दोनों बातें जो है बुरी होती हैं। अगर कुत्ता काट लेता है, काट लेने पर घाव की पीड़ा अथवा मृत्यु हो सकती है और उसके चाटने से शरीर जो है वो अपवित्र हो जाता है। काटे चाटे स्वान के दूह भांति विपरीत। इसी प्रकार ओछे व्यक्तियों की शत्रुता तथा मित्रता दोनों ही घातक होती है।